कहावत है कि इश्क और जंग में सब जायज है पर युद्ध की ये तस्वीर है इस कहावत को यूठा साबित कर रही है आश्या ने खंडहर में बदल गई है जहां तक जिधर तक नजर जाती है मलबा ही मलबा बिख्रा पड़ा है पंपारी और हमले के बाद की ये तस्वीरें लोगों का दर्द बया कर रही है जमीन पर पड़े बच्चों के खिलोने से हमले से तबाही का अंदाजा लगाया जा सकता है इमारतों की डेर से निकलती ये लाशें युद का मनजर बता रही है ये दजवीर कहीं और की नहीं बलकि घाजा के शरुनार्थी कैम नुसिराद की है इजरैल पर आरोप है कि उसने सेंट्रल घाजा के शरुनार्थी कैम पर हमला किया है जिसमें 18 से जादा लोगों की मौत हो गई है हलाकि इसरेल ने इस पर कोई टिप बड़ी नहीं की है इसरेल ने घाजा पर ये हमला 23 दिसंबर की रात में की हमले का वीडियो देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसरेल घाजा का नामुने शान मिटाने में जुटा है इस्रेल गाजा के हरे कट्डे पर निशाना बना कर हमला कर रहा है साथ अटूपस इचारी जंग में इस्रेल ने गाजा को दुनिया के मैप से हटाने की कसम खाई है इस्रेल गाजा के किसी एक जगे को निशाना नहीं बना रहा बलकि वो चुन चुन कर उसकी रीड की हट भी तोड़ने में जुटा हुआ है इस्रैल ने घाजा बॉर्डर पर मौजूद रफा कैमपर भी 24 दिसंबर की रात दो बज़े के आसपा सहमला किया जिसमें कई लोगों की गायल होने की खबर है उत्तरी घाजा की बड़ी इमारते हों या दक्षन घाजा की कैमप इस्रैल सब को मलबे में मिठाने की कोशिच में लगा हुआ है इस्रैल ने घाजा को पूरी तरह से घेर लिया है वो दक्षन से लेकर पश्चन और मद्ध घाजा में हमला कर रहा है नुसरा रफा से 32 किलो मेटर की दूरी पर है घाजा की हालत अब बहुत नाजुक है इस्रैल अपने उपर हुए हमले का बदला लेने में पीछे नहीं हटेगा और शायद यही कारण है कि वो आम लोग और सैनिक में फर्क नहीं कर पा रहा है इस्रैल ने साफ कर दिया है कि वो जब तक हमास का नाम और शान नहीं मिटा देता तब तक बो शान्त नहीं बैखने बादा तल्राओोने ताहत ताहता है ताहता है ताहता है ही है संयुत राश्ट के मुठाप घाजा में अकाल का खत्रा बढ़ रहा है और अगर हालात ऐसे ही रहे तो वहां लोगों को दाने दाने के लिए मौताज होना पड़ेगा और इसका बच्छों परसर सबसे जादा होगा 78 दिन से जारी जंग में घाजा ने अब तक अपने 20,000 से जादा लोगों को खो दिया है और अभी भी वहां हम ले थमने का नाम नहीं ले रही है आईडियफ यानि इस्रेली डेफेंस फोर्स के प्रवक्ता की उससे कहा दिया है कि घाजा में भारी मात्रा में हत्यार है दाराज दोफा में हमारे सैनिकों ने ऑपरेशन के दोरान स्कूलों को स्कैन किया इस दोरान हमास की नौसेना कमांडो 21 से सम्मंधित रॉकेट, उपकरा और दूसरे हत्यार पाए गए इसरैली बलों ने जमीनी युद्ध के दोरान हमास के एंटी टैंक मिसाइलों और रॉकेटों सहे लगभग 30,000 विस फोटक उपकरणों को भी नश्ट कर दिया है या उनको जब्द कर लिया है पर अब बड़ा सवाल है आगे क्या इसरैल हमलों से घाजा के दुर्धशा करने में चुटा है और ऐसे में हमास का समर्थन करने वाले लोगों में गुस्सा उबाल पर है वो किसी भी हालत में नेतन्याहू को माफ नहीं करने की शबत ले रहे है पूरी दुनिया में इस युद्ध को लेकर प्रदर्शन हो रहे हैं लोग घाजा के समर्थन में सड़कों पर उतर रहे हैं लोगों में युद्ध को लेकर गुस्सा है ये यमन है यहां लोग हजारों की संख्या में इसरैल के खिलाब प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही अमेरिका के खिलाब भी नारेबाजी हो रही है. वहीं जकारता में भी लोगों ने अमेरिकी अम्बसी के बाहर खड़े होकर जम कर नारेबाजी की और फेलिस्तिन का समर्थन किया. इसरेल हमास युद्ध के दोरा पिछले 24 घंटे में मारे गये लोगों की बात करें तो यहां कड़ा करीब 200 के करीब है. इसको लेकर अमेरिकी राश्टरपदी जो बाइडन ने इसरेली प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को फोन किया और हालातों के बारे में जानकारी ली है. गाजा में इसरेल का अक्रमार्ण हाल के इतिहास में सबसे विनाशकारी सैन्ने अभियानों में से एक रहा है. जिसने गाजा के 2.3 मिलियन लोगों में से लगभग 85 पीज़दी लोगों को बेघर होने के लिए मजबूर होना पड़ा है. सेयुक्त राष्ट और अन्य एजेंसियों के सब्ता एक रिपोर्ट के अनुसार घाजा में आधे मिलियन से अधिक लोग यानि आबादी का एक चौथाई भूख से मर रहे हैं. हमास की कर्टूतों का नुक्सान आम फिलिस्तीनी मौत और दबाही के दोर पर पुगत रहा है. इन हमास लड़ाकों की संख्या ज्यादा से ज्यादा 30 से 40 हजार बताई जा रही है. लेकिन इनकी वज़ा से करीब 23 लाख के आबादी खून के आशूर हो रही है, जिनका कोई कसूर नहीं है. बच्च, महिलाओं की मौतों के खबर ने पूरी दुनिया को जड़ जोर कर रख दिया है. लेकिन ना तो इस्रेल हमला करने से रुख रहा है, ना सीज फायर के लिए तयार है, ना ही हमास प्रतिकार से रुखने वाला है. इस बीच घाजा है, जो जल रहा है, दिन, हफ़ते, महीने और अब दो साल बदलने जा रहा है. झाल